हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my YouTube channel bestapproach। बच्चों अपन पढ़ रहे हैं स्ट्रेट लाइन, है ना, तो स्ट्रेट लाइन के मैं आपको कंप्लीट लेक्चर्स दे रहा हूँ, ये आपकी iit के प्रिपरेशन में काम आएंगे। यहाँ पर हर वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में आपको शीट दे रखी है, शीट के सॉल्यूशन दे रखे हैं, All In One दे रखा है। इनफैक्ट पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल जो है वो आपको यहाँ पर एक टाइनी यूआरएल करके दे रखा है, तो आप पूरा स्टडी मटेरियल एक्सेस कर सकते हैं, फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। बच्चों ये भोकाल सीरीज है, इसमें अपन पढ़ रहे हैं स्ट्रेट लाइन, है ना। ओके, एक second, colour actually black select कर लिया है, ठीक है ना, अब ठीक है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों मुझे मोर देन 15 इयर्स का teaching experience in IIT JEE preparation, private coaching institutes के अंदर की बात कर रहा हूँ। Top coaching institutes of Kota मैंने पढ़ा रखा है। मैं मेंटोर हूँ ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक का और btech IIT Delhi, known for bestapproach, जो डिफिकल्ट लेवल ऑफ प्रॉब्लम्स के अंदर काफ़ी काम आता है ना। तो बच्चों iit JEE के रिगार्डिंग unacademy पर चल रहा है स्पेशल प्राइस का ऑफर, जिसमें 60% से भी ज़्यादा का ऑफ है अभी iit JEE के सब्सक्रिप्शन पर। जैसे 3 महीने का सब्सक्रिप्शन है तो बच्चों उसमें अभी ऑफर चल रहा है कि इतने का आपको मिल जाएगा, है ना, 6 महीने का इतने का मिल जाएगा आपको। मेरा रेफरल कोड है mcsir लाइव, है ना, ये मेरा रेफरल कोड है, ठीक है। और बच्चों इस रेफरल कोड की हेल्प से आप ये ऑफर जो है अवेल कर सकते हैं। कैसे डिसाइड करें कि आपको किस प्रकार का सब्सक्रिप्शन सूट करता है, तो आप ये देखिए कि आज से कितने टाइम बाद जो है आपका iit JEE का advance का एग्जाम होगा। तो जैसे अगर आप रिपीटर स्टूडेंट हैं या क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और आपको कोई क्रैश कोर्स अभी लॉन्च हुआ है unacademy पर, तो iit का advance मेरे ख्याल से इन नॉर्मल सिचुएशन, कोविड की बात नहीं कर रहा हूँ, जून में होता है, तो आज से 6 महीने बाद आपका iit का advance का एग्जाम होगा। तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप ये 6 महीने वाला जो सब्सक्रिप्शन है उसको आप सेलेक्ट करें, ठीक है। अगर आप क्लास इलेवेंथ में हैं तो आपका करीब 18 महीने बाद iit का advance का एग्जाम होगा जो आपको क्रैक करना होगा, तो आपके लिए ये वाला सब्सक्रिप्शन जो है वो सूटेबल है, ठीक है, एंड सो ऑन, है ना। बच्चों एनरोल इन अपकमिंग बैचेस, जो अपकमिंग बैचेस है बच्चों ऑल स्टार क्रैश कोर्स है जो jeemains 2023 और स्टार्ट हो रहा है 24 नवंबर। बच्चों इसमें 3 महीने के अंदर क्रैश कोर्स जो है उसमें आपको iit JEE 2023 को टारगेट बना करके जो है टॉप एडुकेटर्स जो unacademy के हैं वो आपको पढ़ाएंगे, जिसमें आपका पूरा सिलेबस आपका ठीक ठाक पेस पर आपका 90 डेज में हो जाएगा, ठीक है। आप अपनी iit JEE की प्रिपरेशन की कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ा सकते हैं, अच्छी कर सकते हैं। स्पीड रिवीजन होगा और उसमें जो ट्रेंडिंग जो टॉपिक्स रहे हैं पीवाईक्यूज के माध्यम से उनको कवर किया जाएगा। तो अर्ली ग्रोथ बैच है बच्चों एक और, जो 2025 एस्पिरेंट्स के लिए, यानी कि जो भी 10वीं कक्षा में है ना, तो ये बैच बच्चों 24 नवंबर को स्टार्ट हो रहा है। बैच में हाईलाइट्स ये हैं कि इसमें आपको जल्दी स्टार्ट करने का जो बेनिफिट होता है बाकी कंपटीशन से आगे निकलने का। यूजुअली बच्चे क्या करते हैं, 11वीं और 12वीं कक्षा से स्टार्ट करते हैं, या आपने 10वीं के ही 3-4 महीने आपने iit का प्रिपरेशन किया तो आप उनसे काफ़ी आगे निकल जाएंगे। बच्चों ऑल स्टार बैच के जो टीचर्स हैं उनको आप देख सकते हो यहाँ पर।
बच्चों आइए स्टार्ट करते हैं। आई होप आपने पिछली टर्न पे अच्छे से देख लिया होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला, उन पर बेस्ड क्वेश्चंस और एस एल लोनी का जो सेकंड एक्सरसाइज है रेफरेंस बुक के रूप में हम यूज़ कर रहे हैं उसकी शीट भी यहाँ पर टाइप्ड आपको मिल जाएगी, अपडेट सेक्शन के अंदर शीट में आपको मिल जाएगा। सॉल्यूशन भी है कई सारे क्वेश्चंस के, अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप सॉल्यूशन देख लीजिए। सॉल्यूशन कितने टाइम बाद देखना है ये अपने आप में हमेशा से ही बहस रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी बहुत ईजी ईजी क्वेश्चंस चल रहे हैं, put the value get the answer वाले क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। हाँ, कुछ क्वेश्चंस डिफिकल्ट भी होंगे तो आप उनके सॉल्यूशंस देख लीजिएगा। धीरे धीरे जब आप एक्सरसाइज शीट पर जाएंगे तो आप फिर आप टाइम कैलकुलेट करना, अभी टाइम मत कैलकुलेट करो। हाँ, और जब पीवाईक्यू पे जाओ तो स्ट्रिक्टली टाइम कैलकुलेट अपने को करना है कि एक क्वेश्चन में कितना टाइम लगा। स्पेशली जो पीवाईक्यूज हैं जिनमें iit के मेंस और advance के जो क्वेश्चंस हैं, और स्पेशली जो लास्ट टू थ्री ईयर के यानी कि 2019 से 2021 वाले जो क्वेश्चंस हैं iit mains के, तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए फिर आप टाइम ज़रूर नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना। तब तक आपका अच्छा खासा फ्लो बन जाएगा और आपको क्वेश्चंस करने में कम टाइम लगेगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा बच्चों, कई बार बच्चे ही सोचते हैं कि मेरी स्पीड नहीं बन रही है, ये स्पीड नहीं बन रही है, ये नहीं हो रहा है, बहुत टाइम लग रहा है सर क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो इसमें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपके पास कोई पार्ट टाइम जॉब नहीं है, ठीक है ना, कि आप चार घंटे कहीं नौकरी करने जा रहे हैं। आपका तो फुल एंड फाइनल यही है जो है, ठीक है ना। तो अगर आपकी कहीं कोई पार्ट टाइम जॉब नहीं है, कहीं कुछ ये ये टंटा बंटा संटा नहीं पाल रखा है आपने, तो आपके पास टाइम ही टाइम है सब्जेक्ट को देने के लिए, उसमें एक्सपर्टाइज गेन करने के लिए। तो ये बहानेबाजी नहीं चलेगी कि आ, सर अरे बहुत टाइम लग जाता है। अरे तो टाइम लगेगा, आज टाइम लग रहा है, कल आपको कम टाइम लगेगा। सिंपल सा फंडा है। कोई भी अगर बच्चा मान लो एवरेज है, वो किस लिए एवरेज है? क्योंकि आज उसने टाइम नहीं दिया। एवरेज बच्चा भी अबव एवरेज बन सकता है एग्जाम के अंदर, बहुत सारे नंबर जो है वो स्कोर कर सकता है, गिवन कि वो सफिशिएंट टाइम दे अपने उस सब्जेक्ट को जिसमें वो अच्छा करना चाहता है, ठीक है। तो सफिशिएंट टाइम दोगे तो हो जाएगा, स्पीड पिकअप हो जाएगी, एक्यूरेसी भी आएगी, सिली मिस्टेक्स भी कम होंगी। But all you need to do is give time to the subject. और चलते फिरते भी सोचो, है ना, जितनी भी एक्टिविटीज़ आप कर रहे हो, सोते गाते सपने भी इसी चीज़ के आने चाहिए, तो बहुत ही बेहतर आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पीवाईक्यू आपके स्मूथली जाने चाहिए। तो before actually you start doing PYQs, ठीक है, उससे पहले ही हम इतनी सारी प्रैक्टिस कर लेते हैं बाकी रेफरेंस बुक और शीट के थ्रू कि हमारे पीवाईक्यू बहुत स्मूथ गोइंग, बहुत जल्दी जल्दी होते हैं। तो वो एक्चुअल स्पीड जो होती है ना, वो आपको, चलो स्ट्रेट लाइन का पीवाईक्यू छोड़ो, मैं तो ये कह रहा हूं कि अच्छी स्पीड आपकी जब आपका लाइन, सर्कल, पैराबोला एलिप्स और हाइपरबोला। जब आप हाइपरबोला तक पहुंचोगे, यानी कि पांचवा चैप्टर होगा, तब आप देखना, तब आपको लगेगा अरे यार ये स्ट्रेट लाइन के लिए मैं क्या फड़फड़ाता रहता था, सर को बोलता था सर डाउट है और सर टाइम लग रहा है। जब आप हाइपरबोला पहुंचोगे तो आपको स्ट्रेट लाइन बिल्कुल बचुआ टाइप लगेगा, हट, ठीक है, स्ट्रेट लाइन की तरफ आप देखोगे भी नहीं। इनफैक्ट iit वाले भी ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो कुछ तो आते ही हैं, ऐसे नहीं स्ट्रेट लाइन से आते नहीं, स्ट्रेट लाइन से, सर्कल से, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला से, ठीक है, हर किसी से क्वेश्चन आता है। पर पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला यहाँ तक आते आते, इनफैक्ट ये पूरे चारों चैप्टर जो है इनका एक, अ, सवाल का एक अहम भाग जो है वो स्ट्रेट लाइन का ही कुछ डेटा या स्ट्रेट लाइन का ही कुछ इंटरप्रिटेशन होता है। तो when you are doing these chapters, जब हम ये चैप्टर पढ़ रहे होंगे तो स्ट्रेट लाइन का बहुत सारा पार्ट जो है क्वेश्चन की फ्रेमिंग में और कॉन्सेप्ट की, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट होगा तो इसमें यूज होगा, ठीक है ना। तो कोई बहुत ताबड़तोड़ कोई कॉन्सेप्ट स्ट्रेट लाइन का नहीं रह जाएगा जब आप ये चार चैप्टर पढ़ रहे होगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। ये जो आपके सामने जो लिखा हुआ है वो सब कुछ पहले लिख लो, वीडियो पॉज करो और सबको लिख लो, फिर बात करेंगे। तो आई होप आपने लिख लिया होगा, वीडियो पॉज करके आपने सब कुछ, अ, कॉपी में उतार लिया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अभी, अ, क्या लिखा है मैं एक बार बोल देता हूँ। लोकस, लोकस निकालने का तरीका, write geometrical condition and convert them in algebraic, eliminate variables, get relation between h and k, to get equation of locus replace h by x and k by y. अब आपने लिख लेना, अब इस सबको भूल जाओ, ठीक है। अब मैं धीरे-धीरे आपको समझाना शुरू करूंगा। तो लोकस होता क्या है ना, लोकस होता है, डेफिनेशन यहाँ पर लिख लेते हैं, लोकस होता है डेफिनेशन, ठीक है, set of points, set of points satisfying, set of points satisfying a geometrical condition, a geometrical condition, ठीक है ना। किसी ज्योमेट्रिकल कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले कई सारे पॉइंट हो सकते हैं, उन सभी पॉइंट्स को या उन सेट ऑफ पॉइंट्स को, सेट मतलब कलेक्शन, गुच्छा, ठीक है ना, तो उस प्रकार के पॉइंट्स को कहते हैं, क्या कहते हैं, लोकस कहते हैं। Locus of point blah blah blah, locus of point satisfying this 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 condition, locus of point satisfying फलाना ढिमकाना condition, locus of point satisfying, uh, this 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 condition, ठीक है। वो जो कहानी है वो आगे बताएगा आपको, ठीक है। मैं चलो आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। जैसे कहीं पर मार्केट में लिखा है locus of, locus of point, बहुत ही सिंपल है ना, ये आपने नाइन टेंथ एट्थ, एट्थ में देख रहा हूँ, locus of point S T मतलब बच्चों such that, such that its distance, such that its distance from one comma zero is three. मेरे ख्याल से कई बच्चे तो सवाल ख़त्म होते के साथ ही बता चुके होंगे या बोल चुके होंगे या उनके दिमाग में आ गया होगा कि ये जो लोकस है वो क्या है। ठीक है, थोड़ा सोच के देखिए एक बार कि अगर एक फिक्स पॉइंट है, नॉन पॉइंट है, ठीक है ना, उससे अगर आपका जो दूरी है वो हमेशा अगर कांस्टेंट रहता है, फिक्स रहता है, थ्री है, बराबर रहता है, तो ऐसे पॉइंट्स जो हमेशा वन कॉमा जीरो से थ्री की दूरी पर हैं वो लाए कहाँ कर रहे होंगे, कितने ऐसे पॉइंट होंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे होंगे ना। तो पहली चीज़ कि ऐसे इनफाइनाइट पॉइंट्स होंगे, है ना, ऐसा एक पॉइंट तो है नहीं, अनंत ऐसे पॉइंट होंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे होंगे। अच्छा, उन अनंत पॉइंट या किसी भी एक पॉइंट उन अनंत पॉइंट में से उसको हम क्या बोलते हैं, एक्स वाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एक्स वाई। या ऐसे मान लो जैसे आपने नाइन टेंथ में आपने लाइन का इक्वेशन देखा होगा कि भैया two x minus y is equal to three, ये तुम्हारा लाइन का इक्वेशन है। फिर तुमने एक और एक्स वाई देखा होगा कि एक और लाइन का इक्वेशन है x plus y is equal to seven. ठीक है, क्या है ये लाइन अपने आप में एक लोकस है, कुछ ना कुछ कंडीशन सेटिस्फाई कर रही होगी। ठीक है, तो locus of point x y such that, कुछ कहानी फिलहाल जो मैंने कहानी सुने उसके लिए बताया हूँ, आंसर क्या आएगा। तो मान लीजिए लोकस ऑफ पॉइंट है, कोई पॉइंट जिसका दूरी वन कॉमा जीरो से थ्री है, तो मान लेते हैं पहला step, let point be x comma y, h comma k भी से भी स्टार्ट कर सकते हो, एक्स वाई से भी स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, अब बच्चों distance formula x minus one का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर है ना का रूट, ये बात समझ में आई क्या? दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस लिखा है और इसको हमें कह रखा है कि बराबर कर दो थ्री के। बच्चों दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, कितना आएगा एक्स माइनस वन का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर है ना, और थ्री का स्क्वायर कितना आ जाएगा नाइन। बच्चों एक रिलेशन है और इसको सेटिस्फाई करने वाले बहुत सारे पॉइंट हैं। आइए इसको स्केच करके भी देख लेते हैं। आप तो जानते हैं वन कॉमा जीरो यहाँ पर एक्स एक्सिस पर होगा। अब कई सारे पॉइंट हैं जिनका दूरी जो है इससे वन कॉमा जीरो से कितना है, थ्री है। तो अपन ने एक ऐसे करके बना दिया सर्कल, है ना, अ, याद तो आ ही गया होगा, है ना। सर्कल क्या होता है, ऐसे पॉइंट्स जिनका एक फिक्स पॉइंट से दूरी बराबर रहता है। जैसे आपने इसका क्लासिक एग्जांपल जो है वो हमारा वो है, क्या कहते हैं, जो कोलू, कोलू का बैल नहीं, वो क्या कहते हैं, खूंटे से, खूंटा जो है, खूंटा होता है और उस पर क्या कहते हैं अपन ने वो जो है गाय बाँध रखी होती है, अभी ऐसे करके बाँध रखी है, अभी ये है ये, अगर ये धागा टाइट रहेगा तो जो गाय का ट्रेजेक्ट्री होगा, गाय जिस यू नो ट्रेजेक्ट्री को जिस पे ट्रेवर्स कर रही है, तो गाय जो ट्रैवल कर रही है धागे को टाइट रख करके, तो वो जो ट्रेजेक्ट्री होगी वो क्या होगी, सर्कल होगी, है ना। और ये जो खूंटा जहाँ पर बंधा हुआ है ये आपका सेंटर हो जाएगा। जो रस्सी की लंबाई है खूंटे से गर्दन तक की, वो आपका रेडियस हो जाएगी। मोटा माटी मतलब अब आप वो उसमें पाइथागोरस थ्योरम मत लगाना सर, खूंटा तो नीचे है, गाय की गर्दन ऊपर है और ऐसे करके ये है ना, इतना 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 नहीं लगाना है अपने को, बस सोचना है थोड़ा सा, थोड़ा सा फील लेना है कि हाँ एक पॉइंट से अगर बराबर दूरी रखा तो क्या आएगा, सर्कल आएगा।
ऑल राइट, तो अब बच्चों अपन सीधे सवाल पे आते हैं। लोकस का मीनिंग मैंने आपको बता दिया, सेट ऑफ पॉइंट्स होता है। ऐसे और भी कई लोकस, जैसे आपने शायद परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का लोकस देखा हो तो मैं बताता हूँ। Locus of point, locus of point equidistant, equidistant from, equidistant from two fix points या टू नोन पॉइंट्स या फिक्स पॉइंट्स, फिक्स पॉइंट्स है ना। तो ये बात बच्चों मैं आपको कंपाउंड एंगल में बता चुका हूँ, जहाँ पर मैंने आपको, अ, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बताया था ताकि हम सरकम सेंटर निकाल पाएँ। जैसे ए और बी है, ये दो पॉइंट है, और ये 90 और ये दोनों बराबर, ठीक है। बना लेना साथ साथ अपने को नोट्स बनाने। अगर आपके हाथ में पेन नहीं है तो ये वीडियो आपके किसी काम का नहीं है। अगर आपने आज एस एल लोनी का एक्सरसाइज वन नहीं किया है तो भी ये वीडियोस आपके किसी काम के नहीं है ना। इट इज़ कंप्लीटली इरेलीवेंट। आप iit की तैयारी कर ही नहीं रहे हो अगर आप होमवर्क नहीं कर रहे हो तो, है ना, ठीक है। तो ए और बी से बराबर दूरी रखने वाले बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं, ध्यान से देखिए, ठीक है। ये मैंने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया, इस पर कोई पॉइंट पी ले लिया। आप देखें अगर पी पॉइंट और, अ, पी का ए से दूरी और बी से दूरी देखें तो बराबर आएगा। क्यों बराबर आएगा? क्योंकि ये वाला जो ट्राइंगल है और ये वाला जो ट्राइंगल है वो दोनों क्या हैं आपके, अ, कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल है ना, क्योंकि ये दोनों बराबर, मैंने मिड पॉइंट लिया है और ये एंगल 90 और पी डी ये क्या है, कॉमन साइड, एक साइड 90 और एक और साइड, एस ए एस कॉन्ग्रेंसी से ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट आ गए। तो कॉन्ग्रेंट आ गए तो C P C T, corresponding parts of congruent triangles, C P C T से पी ए और पी बी बराबर आ गए। अच्छा, अब हम और आगे देखें तो ये और ये है ना, ये चीज और ये चीज है ना। तो अगर कोई और भी पॉइंट आप ले लो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर, मान लो क्यू ले लिया, तो भी बच्चों आप देख सकते हैं कि क्यू ए और क्यू बी क्या होंगे, बराबर आएँगे, है ना। Q A is equal to कितना आ जाएगा, क्यू बी आ जाएगा। ओके, ऑल राइट, ठीक है। और बच्चों ऐसा ऐसा ये लेंथ और ये लेंथ क्या है, बराबर आएगी। तो कोई भी पॉइंट ले लो आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर, उसकी डेफिनेशन ही यही है कि आप उस पर कोई भी पॉइंट लो लोकस पर या सेट ऑफ पॉइंट्स पर, तो ये सारे सेट ऑफ पॉइंट्स जो हैं इनमें से कोई भी पॉइंट इस ज्योमेट्रिकल कंडीशन को सेटिस्फाई करता है कि ए और बी से डिस्टेंस बराबर, ठीक है, ऑल राइट है ना। तो अब बच्चों हम स्टार्ट करते हैं कुछ सवालात जिनके हम ढूंढेंगे जवालात, ठीक है। Okay, find locus of curve. कई बार इस तरह की लैंग्वेज यूज करेगा वो, लोकस ऑफ कर्व बोल देगा, लोकस ऑफ पॉइंट बोल देगा, ज़्यादातर केसेस में लोकस ऑफ पॉइंट या पॉइंट्स बोलेगा, locus of point such that, uh, which is equidistant from point. बहुत ही हलवा सवाल जो मैंने बताया था अभी आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, वही आएगा। इनफैक्ट आप इसको जल्दी से गैस भी कर सकते हो, ठीक है ना, अगर आप, क्योंकि इनको स्केच करना बहुत ईजी है ना, ये दो पॉइंट बहुत ब्यूटीफुल है। एक पॉइंट है आपका 0 0 एक पॉइंट है आपका टू कॉमा जीरो। अब आप ध्यान से देखें कि क्या कहते हैं, अ, जीरो जीरो टू जीरो इनका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो इनका मिड पॉइंट कितना आ जाएगा, इजीली दिख रहा है वन कॉमा जीरो। बच्चों ये रेखा आपकी एक्स एक्सिस दिख रही है, ठीक है, तो एक्स एक्सिस है तो इसके परपेंडिकुलर लाइन क्या हो जाएगी, parallel to Y axis. Line perpendicular to, line perpendicular to X axis की इक्वेशन क्या होगी, x is equal to constant, इतना तो पता होगा नाइन टेन में ना। जैसे अपन ने हॉरिजॉन्टल लाइन अगर बनाई है तो हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होगी, y is equal to three, y is equal to minus one, ऐसा, ठीक है। तो बच्चों ये लाइन का इक्वेशन क्या हो जाएगा, x is equal to one हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्स इक्वल टू वन ये आपका आंसर, ठीक है। अब इतना जल्दी आ गया तो मज़ा नहीं आता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो बेसिक स्टेप जो भी आपने लिखे थे उनको फॉलो करते हुए चलते हैं, क्योंकि छोटे सवाल में तो शायद आपको ये स्टेप आप लिखोगे भी नहीं, लेकिन हाँ जब सवाल बड़ा हो जाएगा तो आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। और कोई कन्फ्यूजन होगा तो तीन चार क्वेश्चन बाद मैं बता रहा हूँ आपको, आप लिखते रहिए। छोटा मोटा जो कन्फ्यूजन बीच में होगा वो आपको चौथे क्वेश्चन तक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि क्या है। Find locus of curve point, ठीक है। तो मान लेते हैं कि जो पॉइंट हैं या पॉइंट्स हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं उनके कोऑर्डिनेट हैं एक्स वाई। एक्स वाई कैसा है कि उसका जीरो जीरो से डिस्टेंस निकालो, टू जीरो से डिस्टेंस निकालो, बराबर आएगा। तो ठीक है, जो, जो बोला है वो कर दो। तो एक्स वाई का जीरो जीरो से डिस्टेंस लिख दो, कितना आएगा, x square plus y square, हलवा है। टू कॉमा जीरो से डिस्टेंस लिख दो, कितना आएगा, एक्स माइनस टू का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। कोई दिक्कत आ रही है क्या? सब सरल है, ठीक है ना। उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, ठीक है। तो यहाँ पर तो कट कटा के सब स्क्वायर करके जीरो आ गया, यहाँ पर आया माइनस फोर एक्स और प्लस फोर, है ना, चार से डिवाइड मार दिया, कितना आ गया एक्स इक्वल टू वन। तो हमारा आंसर है x is equal to one, है ना। ये हमारा लोकस का, अ, कंडीशन है या लोकस का इक्वेशन है। तो एक्स इक्वल टू वन क्या है, लाइन है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमें पहले ही पता था, equidistant from this perpendicular bisector आएगा, और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या होता है, लाइन होता है। लाइन की इक्वेशन हमने पहचान रखी है, ठीक है ना, कैसी दिखती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला सवाल है, पॉइंट ए दे रखा है, पॉइंट बी दे रखा है, find locus of point P such that angle A P B is ninety. थोड़ा और थोड़ा सा इसको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कर लेते हैं, माइनस फाइव कॉमा जीरो और फाइव कॉमा जीरो, है ना। ये पॉइंट ले लेता हूँ मैं, इसको हटा दो। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। Find locus of point P such that angle A P B is ninety. Okay, तो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों जैसे मान लो कोई दो पॉइंट दे रखे और एंगल नाइन्टी की बात कर रहा है, ध्यान से देखना।
ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। अगर मान लो कहीं पर एंगल जो है, अगर मान लो पॉइंट पी पर एंगल 90 बन रहा है ऐसे करके, मैंने हिंट दे दिया है वैसे आपको, ठीक है ना, मुझे नहीं लगता इसमें कोई भी तकल्लुफ होगी जानने में कि पॉइंट पी जो है कहाँ पर नाच रहा होगा, है ना। तो आपको एक सिंपल सी चीज़ जो भी इस चैप्टर में एक दो बार आ भी चुकी है कि angle in semi circle, angle in semi circle, angle in semi circle ये कितना होता है, 90 होता है, ठीक है। अब सेमी सर्कल मतलब ये नहीं, नीचे वाला पार्ट भी तो हो सकता है भाई, यानी कि कंप्लीट ही सर्कल आएगा। यानी कि हमारा जो आंसर है वो ये है कि भाई पॉइंट पी जो है वो इस सर्कल पर कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है। तो काम खत्म। तो लोकस ऑफ पॉइंट पी कितना आ जाएगा, सर्कल आ जाएगा। तो ये थोड़ा 90 का है ना, थोड़ा चक्कर रहता है, 90 या कोई और एंगल जैसे 45 भी होता तो क्या आता आंसर, आर्क ऑफ सर्कल आता, ठीक है ना। दोबारा देख लो एक बार, जैसे ये कॉर्ड है, याद आ गया होगा आपको प्रॉपर्टी ऑफ सर्कल जो अपन ने क्लास 9 10 में पढ़ा था। अगर ये एंगल 45 होता है, ठीक है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बस अभी इतना ही, इतना ही है ना, ज़्यादा नहीं, मैं कुछ नहीं बोलूँगा इसके बारे में ना। तो अगर 45 रहता है हमेशा एंगल, अगर P है, ये A है, ये B है, तो फिर इसका मतलब पॉइंट P कहाँ पर लाई कर रहा है, सर्कल पे लाई कर रहा है। अब मैं और कुछ ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करूँगा, आप भी ज़्यादा मत सोचिए, ठीक है ना। सर्कल आ गया है, मैंने बोला था ना आपको पिछली बार भी कि जब सर्कल आ जाएगा थोड़ा सा I have to limit, मुझे अपने आप को रोकना पड़ेगा, अ, वहाँ पर, ताकि हम जो डिस्कशन है उसको कंप्लीट हम सर्कल में कर पाएँ। पर आपको आइडिया ज़रूर लग गया होगा कि हाँ यार एंगल तो हमेशा इन द सेम सेगमेंट 45 होता है, तो हाँ पी पॉइंट सर्कल पे तो लाई कर रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ओके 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 बच्चों, इसमें अपन क्या कर सकते हैं, अपन ये पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं ना कि पी पॉइंट का, यानी कि मैं बताता हूँ, perpendicular square plus base square is equal to hippopotamus sorry hypotenuse का स्क्वायर, ठीक है, ये आएगा पी ए। तो पी पॉइंट मान लिया अपन ने एक्स कोमा वाई, पी ए का स्क्वायर कितना आ रहा है बच्चों, एक्स प्लस फाइव का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, है ना। और बच्चों यहाँ पर कितना आ रहा है, एक्स माइनस फाइव का स्क्वायर, ठीक है, plus y square, very easy है ना। ए बी, ए और बी, दिस माइनस दिस कितना आ रहा है, टेन, तो टेन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर का लूट वो कितना आ रहा है, टेन। ओके ओके ओके, अच्छा लूट तो था नहीं बच्चों, ये तो छः ही था, ठीक है, इसका स्क्वायर कर लो, ठीक है, ओके। अब बच्चों इसमें क्या है, ये आपका एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कितना आएगा, टू एक्स स्क्वायर लिखते हैं इसको, y square y square two y square plus ten x minus ten x cut गया, पच्चीस और पच्चीस पचास, उधर सौ, सौ इधर पचास उधर, तो पचास उधर चले गए, ठीक है। अब x square plus y square two से डिवाइड मार दिया, ठीक है, ये पाँच का स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। थोड़ा सा इंटरप्रिटेशन देखो, थोड़ा सा सोचना तो पड़ेगा, दिमाग पे जोर पड़ेगा, ठीक है, पर अभी तो पैसे आएंगे, दिमाग पे जब तक जोर नहीं डालोगे ऐसे थोड़ा ना पैसे आ जाएंगे, ठीक है ना। करोड़ों की बात चल रही है भाई, है? तो root of x square plus y square five है। अब इतना अपने को सोचना पड़ेगा, ये चीज़ क्या लिखी है, ठीक है ना, ये चीज़ लिखी है एक्स और वाई का ओरिजिन से डिस्टेंस लिखा हुआ है, और ये लिखा है कि ये हमेशा जो है क्या रहा है, पाँच रहा है, यानी कि ऐसा पॉइंट है जिसका ओरिजिन से दूरी क्या है, पाँच है। थोड़ा सोचने में और आना चाहिए अच्छे से कि अगर आप सोचो ये पॉइंट है जीरो जीरो, ठीक है, और एक्स वाई ऐसा है कि दूरी हमेशा एक्स वाई की जीरो जीरो से कितनी है, पाँच है, ठीक। और आपके जो बाकी दोनों पॉइंट थे यानी कि minus five zero five zero, हमेशा एंगल क्या आएगा, नाइन्टी आएगा। तो दिख गया होगा आपको कि ये दोनों तो क्या है, डायमीटर है, और इनका मिड पॉइंट कितना है, सेंटर है, ठीक है। सेंटर क्या है, जीरो जीरो है, मिड पॉइंट देख लो आराम से, है ना, इन दोनों का। और आ, ये डायमीटर है, ये डायमीटर मतलब टेन डायमीटर है, टेन डायमीटर तो रेडियस कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, तो ये दूरी कितनी आ जाएगी, पाँच आ जाएगी। सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियरली विजिबल, विजुअलाइज होना चाहिए, नहीं तो आप जो है आगे चल के आपको अप्रोच डेवलप करने में टाइम लगेगा। आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस होने चाहिए कि अच्छा ओके ये ये लिखा हुआ है, तो बहुत स्टार्टिंग में अगर आप अच्छे से विजुअलाइज करेंगे तो आपको आगे कई और अप्रोचेस मिलेंगी सवालों को सॉल्व करने के लिए ना, वो मैं आपको बताता भी रहूँगा, ठीक है। तो एंगल नाइन्टी जैसे ही देखो ना तो दिमाग में आपके बिजलियाँ कड़कनी चाहिए, ठीक है, बादल गड़गड़ाने चाहिए, ठीक है, और भाई सर्कल तो नहीं है, ठीक है ना, ये एंगल फोर्टी फाइव है, इससे भी आपके दिमाग में बिजलियाँ कड़कड़ानी चाहिए, ओ सर्कल तो नहीं है, ठीक है ना। बाकी डिटेल में अभी मैं बात नहीं करूंगा, मैंने आपको पहले बताया कि हम सर्कल नहीं पढ़ रहे हैं, हमारा जो, अ, अ, जो आज का एजेंडा है आज का और आगे दस पंद्रह बीस दिन का भी एजेंडा है, वो क्या है, स्ट्रेट लाइन है। वी लिमिट आवर सेल्फ, हम अपने आप को सीमित रखेंगे कि स्ट्रेट लाइन ही पढ़े, सर्कल में ना घुस जाएं, ठीक है ना। हम्म। तो अगला ए बी, अबे find locus of point P such that area of triangle A P B is equal to चार। आइए स्टार्ट करते हैं। ऐसे तो सवाल देखने में बहुत सिंपल लग रहा है, ठीक है, मान लेते हैं लोकस ऑफ पॉइंट तो जो एच के वाले से करें एक बार, है ना, एक बार समझ जाओ आप कि एच के क्यों करते हैं और क्यों नहीं करते। जैसे यहाँ पर था तो आपने बोला था ना कि राइट ज्योमेट्रिकल कंडीशन कन्वर्ट कर देंगे, eliminate variable, get relation between H K, ठीक है, ठीक है भाई। तो मान लेते हैं let the locus of point be H comma K, है ना, पहले भाई, हाँ भाई, let locus of point, let locus be H comma K. मान लेते हैं जो पॉइंट पी है उसके कोऑर्डिनेट जो है एच कॉमा के है, ठीक। अब बच्चों हाफ ऑफ मॉड वा ऑफ डिटर्मिनेंट वा इज इक्वल टू चौका, One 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 zero zero two zero all h comma k, ठीक है। खोल लो ऊपर से प्लस, यहीं से खोलो, प्लस माइनस प्लस, तो कितना आएगा, टू के आ जाएगा। टू के का मॉड इज इक्वल टू एट। बच्चों x इंटू वाई का मॉड क्या होता है, x का मॉड और y का मॉड, टू का मॉड कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो h और k की जगह x और y, तो k को रखना है y, तो y कितना आ गया भाई, y का मॉड आ रहा है चार। तो दो, दो संभावनाएं उत्पन्न हो रही हैं यहाँ पर, बस एक चार हो जाएगा, एक माइनस चार हो जाएगा। तो अगर चार है माइनस चार है, इसको अब समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, क्या हो रहा है ऐसा, है ना, कि ये इस प्रकार का आंसर आया। तो बात ये वत्स कि जीरो जीरो ये पॉइंट है, ये पॉइंट आपका टू कॉमा जीरो है, ठीक है, और ये आपका पॉइंट ए और बी है, ठीक। लोकस ऑफ पॉइंट पी, अब एक ऐसा पॉइंट अपने को बताना है कि पी ए बी ट्रायंगल बने और एरिया आपका क्या है, फिक्स कर दिया उसने, और आपका बेस जो है वो भी फिक्स कर दिया। बेस मतलब, अ, दो पॉइंट आपके, दो वर्टिसेस आपके फिक्स कर दिए। अब थोड़ा ऐसा सोचो कि आपका जो आंसर आ रहा है y is equal to four, वो कैसा है, वो ऐसे एक लाइन है, है ना, horizontal line y is equal to four, और एक और लाइन है एक इस तरह से, एक और horizontal line y is equal to minus four है, ठीक है। अपन ने कोई पॉइंट ले लिया, मान लो, है ना, कोई पॉइंट ले लिया इस लोकस पर, ठीक है, इस, अ, लाइन पर, और मान लो मैंने उससे ये ट्रायंगल अपना कंप्लीट कर दिया है ना, ये आपका ए पी बी ट्रायंगल। तो बच्चों एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, मैंने मान लो पी पॉइंट से ए बी पर परपेंडिकुलर डाल दिया, एरिया ऑफ ट्रायंगल आएगा हाफ ऑफ बेस, बेस यानी कि ए बी यानी कि टू इंटू ये जो परपेंडिकुलर है एच, और ये अपने को दे रखा है, ये फिक्स कर रखा है। तो भैया एच का वैल्यू कितना आ गया, चार आ गया। और देखो, और देखो, अगर मान लो मैंने पॉइंट यहाँ लिया है ना, इधर ले लिया, ये मिटाना बड़ा दिक्कत, हाँ मैंने ये पॉइंट ले लिया ऐसे करके, ठीक है। और बच्चों अब मैंने यहाँ से ये परपेंडिकुलर डाल दिया यहाँ पर ऑन द लाइन, uh, ए बी। तो बच्चों ये जो परपेंडिकुलर मैंने डाला है line y is equal to four से, क्या है basically y is equal to four है क्या, तो this line is parallel to the base A B, ठीक है ना। ये लाइन जो है ए बी लाइन की इक्वेशन यानी कि एक्स एक्स की इक्वेशन क्या है, y is equal to zero, देख पा रहे होगे आप। तो अगर आपको दो पॉइंट फिक्स कर रखे हैं, एरिया ऑफ ट्रायंगल फिक्स कर रखा है, तो ये जो पॉइंट है उसका हमेशा क्या होगा, डिस्टेंस फ्रॉम ए बी जो है फिक्स होगा। तो ए बी यानी कि लाइन से दूरी कैसे फिक्स हो सकती है, कोई ऐसा पॉइंट बताओ जिसका एक लाइन से दूरी फिक्स हो। तो ऐसी, ऐसा लोकस तो क्या होगा, लाइन आएगा which is parallel to this, क्योंकि पैरेलल लाइन ही ऐसी लाइंस होती है जिनके बीच का दूरी हमेशा फिक्स रहता है। अब क्योंकि आपका जो परपेंडिकुलर है वो या तो यहाँ से आप ड्रॉप कर सकते हो, इसके पैरेलल इधर हो सकती है लाइन, और इसी लाइन के पैरेलल एक लाइन इधर भी हो सकती है। Hence there are two answers, ठीक है ना। तो parallel line to the base अपना आंसर आ रहा है ना, लाइन पैरेलल टू बेस अपना आंसर आ रहा है।
फिर आगे बढ़ते हैं, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चे क्वेश्चन आप लिख लो, वीडियो पॉज कर दो, है ना, और थोड़ा सा सोचना है आपको, मैं ये बात बार बार अब आगे नहीं बोलूँगा, ठीक है ना, आप लिखो। A B are variable points point on X and Y axis such that length A B is equal to 4। Find locus of midpoint of AB, locus of circumcenter of triangle AOB, locus of centroid of triangle AOB, find locus of point which divides segment AB internally in the ratio one is to two, one from x axis. तो ये 1 आपको हमेशा बताना पड़ेगा उसे, क्योंकि वन इज टू टू आपको क्या पता कि 1 किधर से लेना है, एक्स एक्सिस की साइड से या वाई एक्सिस की साइड से, यही उसने यहाँ पर क्लियर कर दिया है। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। वेरिएबल पॉइंट और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ओके। तो ये बच्चों ऐसा दे रखा है, A and B are variable point, A point vary कर रहा है, मतलब ये पॉइंट मूव कर रहा है, बी पॉइंट ये भी वाई एक्सिस पर है पर मूव कर रहा है। अच्छा मान लो पॉइंट ए जो है इसके कोऑर्डिनेट मान लेते हैं अल्फा कॉमा जीरो है, ठीक है, क्योंकि एक्स एक्स पर है, इसके जीरो कॉमा बीटा है। कोई दिक्कत आ रही है क्या भाई? एक्स एक्स पर कोई भी पॉइंट होगा उसका वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा, जीरो। वाई एक्सिस पर कोई भी पॉइंट होगा उसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो। ए बी कितना है आपका, 4 है, तो ए बी कितना आ जाएगा, alpha square plus beta square, दिख रहा है क्या, alpha minus zero, zero minus beta या बीटा माइनस जीरो एक ही बात है, इसका रूट ये अपने को दे रखा है 4 है, यानी कि alpha square plus beta square ये कितना है, 16 है। यानी कि अल्फा और बीटा नाच तो रहे हैं, वेरी कर रहे हैं, यानी कि ये जो रॉड है, रॉड जैसा कुछ मान लो, ये रॉड यहाँ आ जाती, ऐसी हो सकती है, ठीक है ना, या फिर ऐसी हो सकती, इस तरह से कुछ हो जाएगा, लेकिन आपका लंबाई हमेशा जो है वो कांस्टेंट रहा है। तो अल्फा बीटा वेरी कर रहे हैं पर उनके स्क्वायर का सम क्या है, कांस्टेंट है ना। ये बात आपको अच्छे से दिमाग में, जहन में आनी चाहिए। A and B are variable point, ठीक, लेंथ ए बी ठीक, लोकस ऑफ मिड पॉइंट है ना। अब अपन आते हैं लोकस पर, तो locus of mid point of A B, मान लो भाई कि लोकस जो है हमारा क्या है, एच कॉमा के है। आप एक्स वाई मानो एच के मानो, फर्क नहीं पड़ता। बात ये होती है कि जब भी हम लोकस की बात करते हैं या इक्वेशन की बात करते हैं, यानी कि कर्व की इक्वेशन की बात करते हैं, तो कर्व की इक्वेशन लिखी ही एक्स वाई में जाती है। आप तो जानते हैं टेंथ क्लास से आप स्ट्रेट लाइन की जो इक्वेशन है या curve, basically straight line is also curve, उसकी इक्वेशन आप एक्स वाई में लिख रहे होते हैं, एच के में थोड़ा ना लिखते हैं। आप ये थोड़ा ना बोलते हो कि भाई यहाँ पर मैंने आपको बताया था, हाँ ये मेरा जो लाइन का इक्वेशन है वो two H minus K is equal to three है। एच और के बहुत सारे हो सकते हैं, बहुत सारे नंबर हैं एच और के, पर मुझे अगर कर्व की इक्वेशन लिखनी है तो मैं एच और के का इस्तेमाल नहीं करता, मैं एक्स और वाई का इस्तेमाल करता हूँ, ठीक है ना। तो जनरलाइज करना कहते हैं इसको, है ना।
ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर है अपन, तो एच और के बच्चों मिड पॉइंट मान लिया ना। अब मिड पॉइंट अगर ये है ए और बी का, तो अल्फा प्लस जीरो अपॉन टू है ना, दिख रहा है क्या आराम से, अल्फा बाई टू। और बच्चों y coordinate zero plus beta upon two, यानी कि बीटा बाई टू। कोई दिक्कत आ रही है क्या? ठीक है, ऐसा आ गया। अब बच्चों यहाँ से अपन एक्स कोऑर्डिनेट सेम करके और वाई कोऑर्डिनेट यानी कि बीटा टू के करके अपन ये बोल सकते हैं कि अल्फा बीटा ये है। मेरी चेष्टा क्या होती है, मेरी चेष्टा ये रहती है हमेशा कि एच और के में कोई रिलेशन मिल जाए और बाकी सबको मैं उड़ा दूं। ठीक है, क्या ट्राई कर रहे हैं अपन, एच और के में रिलेशन, एक्स और वाई में रिलेशन, कर्व की equation, locus, locus of points में रिलेशन, बेसिकली जो सेट ऑफ पॉइंट्स है एच और के उनमें रिलेशन। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर रख दिया मैंने टू एच का स्क्वायर और प्लस यहाँ पर रख दिया मैंने टू के का स्क्वायर है इज इक्वल टू सिक्सटीन। एच और के को मैंने एक्स और वाई रख दिया और चार से डिवाइड मार दिया ना, तो x square plus y square कितना आ गया, फोर आ गया। ठीक, अब बच्चों ये आपको दिखना चाहिए ना, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको दोबारा अगेन दिखना ही चाहिए कि under root x square plus y square is equal to क्या लिखा है, टू लिखा है। सर्कल है, सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस कितना है आपका, टू है। ये आपको थोड़ा थोड़ा दिखना चाहिए, थोड़ा थोड़ा है ना, ठीक है, एकदम से तो नहीं दिखेगा पर ठीक है, धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको आइडिया लगना चाहिए, अच्छा यार ये पॉइंट जो है बहुत सारे पॉइंट हैं, ठीक है, ये जो आपका जो डंडा है ये इधर लुढ़क रहा है, इधर लुढ़क रहा है, इधर लुढ़क रहा है, लेकिन लुढ़क रहा है, लेकिन ये जो पॉइंट है ये आपका एक सर्कल पे आ रहा है, ठीक है ना। लोकस ऑफ सरकम सेंटर, बच्चों सरकम सेंटर में राइट एंगल ट्रायंगल है, ये ए ओ यहाँ पर है, ओ इज ओरिजिन है ना, यहाँ पर बच्चों लिख लो ओ पॉइंट जो है वो आपका ओरिजिन है यहाँ पर, है ना, ऑब्वियसली बात है ओरिजिन। तो ओ ए बी एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अभी थोड़ी देर पहले कुछ लेक्चर्स पहले मैंने आपको बताया था कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में जो सरकम सेंटर होता है, जैसे मैंने ये सर्कल बना दिया मान लो, तो क्योंकि ये एंगल 90 है तो ये डेफिनेटली ये डायमीटर होगा, क्योंकि एंगल इन सेमी सर्कल, तो सेमी सर्कल मतलब आधा सर्कल, आधा सर्कल कैसे जब ये डायमीटर, तो इसका मिड पॉइंट से आएगा लोकस ऑफ सरकम सेंटर, ठीक है। तो मिड पॉइंट, मिड पॉइंट, अरे मिड पॉइंट तो अभी निकाला ही था, ए बी का मिड पॉइंट जो है वही तो है आपका सरकम सेंटर, तो ऊ का लोकस तुम अभी ताजा ताजा निकाले, यही हमारा आंसर है। ए ऑप्शन या फर्स्ट पार्ट और बी पार्ट दोनों का आंसर जो है सेम सेम है। Locus of G of triangle A O B, इसके लिए दूसरा डायग्राम बना लेते हैं। तो ये ओ है, ये ए है, ये बी है। अगेन, अ, ये पॉइंट अल्फा कॉमा जीरो माना था, ये पॉइंट आपका जीरो कॉमा बीटा है, और ये पॉइंट तो आपको पता ही है ओरिजिन है। स्टार्ट कैसे करें, लोकस ऑफ पॉइंट मान लेते हैं एच कॉमा के।
बच्चों अगर आप थोड़ा फास्ट कैलकुलेट करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं बताता हूँ। जैसे मान लो आपके पास एच कॉमा के, अब इतना देखो थोड़ा तो, तो ज़्यादा सोचना पड़ेगा ना अपने को, नहीं ऐसे बिना कम सोच करके थोड़ा ना होगा, ज़्यादा सोच करके ही होगा ना काम। तो एच कॉमा के मान लो आपने मान लिया, आपको पता है zero plus alpha plus zero upon तीन कितना है, एच है, करेक्ट। तो आप इसको ना थोड़ा सा टाइम सेव करने के हिसाब से, टाइम सेव करने के हिसाब से अगर आप थर्ड पार्ट कर रहे हैं तो अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि ये पॉइंट मेरा थ्री एच कॉमा जीरो है। थोड़ा सोच लो भाई, three H plus zero plus zero upon three कितना आएगा, एच आएगा। क्या बहुत ज़्यादा जोर लगा क्या दिमाग पे? नहीं बच्चों। अब आगे देखो, यहाँ पर ये जो चीज़ है वो this plus zero plus zero upon three कितना है, के है, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री के हो जाएगा। कोई दिक्कत आ रही है? बिल्कुल नहीं, है ना। अब बच्चों इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है आपका, हमेशा चार दे रखा है, ये बात अपन इस्तेमाल कर लेते हैं। तो under root of three H का square, zero minus three K, three K minus zero एक ही बात है, है ना। ये under root of this is equal to कितना है, डिस्टेंस कितना है, इंटर चार दे रखा था ना, ये आपका चार है, स्क्वायर कर दिया, एच और के की जगह एक्स और वाई कर दिया, nine x square nine y square is equal to सोलह, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। Find locus of point which divides line segment AB internally the ratio one is to two one from x axis. ये आपका पॉइंट ए है, ये पॉइंट आपका बी है, पॉइंट ओ है, ये पॉइंट जीरो जीरो है, ये आपका ये point locus of point one is to two, ठीक है बच्चों। ये पॉइंट मान लेते हैं अपन, पी पॉइंट मान लेते हैं locus of point H comma K, और ये आपका अल्फा कॉमा जीरो है, ठीक है, ये पॉइंट आपका जीरो कॉमा बीटा है, और ये ये ratio one is to two है, ठीक है। तो आ, ऐसा करते हैं, ये वाला रिलेशन अपने पास है ही, ये वाला है ना, ये वाला रिलेशन तो अपने पास है ही, तो ठीक है बच्चों। टू इंटू अल्फा है ना, two into this, one into this, समझ में आ रहा है क्या? Two into this, one into this upon two plus one, वो कितना है, एच है, इसको लिखते हैं अपन। तो two alpha plus zero upon three, ये कितना है, एच है, ठीक है बच्चों। टू इंटू जीरो वो कितना है, zero plus one into beta, ठीक है, डिवाइडेड बाई थ्री है ना, ये कितना है आपका के है। बस खत्म, खत्म हो गया भाई, फिनिश, ठीक है। बस छोटे छोटे सवाल है ये। अल्फा कितना आ रहा है, थ्री एच बाई टू, ठीक, alpha three H by two अपन ने ऐड करो। अल्फा क्या था, Three h by two, three h by two का स्क्वायर, ठीक है, और बीटा क्या था, थ्री के, इसका स्क्वायर, थ्री के का स्क्वायर है ना, इज इक्वल टू कितना है, सोलह, ठीक है ना। अल्फा स्क्वायर देखो यहाँ पर alpha square plus beta square sixteen, इसकी हेल्प से, इस रिलेशन की हेल्प से मैं अल्फा बीटा एलिमिनेट कर पाया और मैं एच और के में एक रिलेशन निकाल पाया। अब मैं इसमें एच और के की जगह एक्स और वाई भी रख देता हूँ, तो nine x square by four plus nine y square है ना इज इक्वल टू सिक्सटीन, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। ओके, लोकस ऑफ पॉइंट, ठीक है बच्चों, सवाल ये समाप्त हो गया है। बच्चों अगला सवाल है, पॉइंट ए दे रखा है अपने को वन कॉमा टू, ये एक फिक्स पॉइंट है। A variable point B lies on a locus whose equation is x square plus y square is equal to four. Again दोबारा ध्यान दो, बार बार आपके देख रहे हो सर्कल आ रहा है, इमेजिन ये करना है, थोड़ा सा सोच लेना है, इमेजिन ये करना है कि ये चीज़ अपना जीरो जीरो और एक्स वाई के बीच का डिस्टेंस हमेशा टू है, ऐसा लिखा हुआ है। सर्कल है, सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस कितना आ रहा है आपका, रेडियस आपका टू आ रहा है, ठीक। Find the locus of mid point of A B, है ना, ठीक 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 ठीक। चलो शुरू करते हैं, पता तो है सर्कल है पर ठीक है, तो ओके, एक पॉइंट ए बी है, पॉइंट बी है lies on locus, variable point B lies on locus whose equation is, हाँ ठीक है, locus of mid point of A B. P point मान लेते हैं, mid point of A B, H comma K मान लेते हैं, और यहाँ पर पॉइंट बी है जो कि आपका उस पर लाई कर रहा है, ठीक है। देखो अब तक हम क्या करते आए थे, अब तक हम एक्स वाई भी कहीं कहीं सवालों में मानते आए थे, अब थोड़ी क्लैरिटी और आएगी आपको ना, ठीक है। तो जैसे लोकस एच के मान लिया था, है ना, यहाँ पर आपने देखा मैंने डायरेक्ट ही मान लिया, find locus of point, point भी मान लो आप एक्स कॉमा वाई, कंडीशन लगा दो आप, लगा दी कंडीशन, ये आ गया आंसर आपका, कहाँ गया, ये रहा, ये आपका आंसर आ गया। तो एक्स वाई ही माना था, आंसर भी एक्स वाई की फॉर्म में कर्व की इक्वेशन आ गई। पर बच्चों क्या होता है कि कई सवालों में पहले से ही एक कर्व की इक्वेशन दे रखी होती है। क्या होता है, कई सवालों में पहले से ही कर्व की इक्वेशन मेंशन्ड होती है। जैसे इस सवाल में आप देखो, यहां पर पहले से ही एक्स और वाई में एक रिलेशन दे रखा है, यानी कि एक कर्व की इक्वेशन यानी कि सर्कल दे रखा है। तो अगर पहले से ही अगर एक्स और वाई मौजूद है तो आप स्टार्ट ऐसे नहीं कर सकते कि let the locus be x comma y, क्योंकि फिर कलेश हो जाएगा। फिर पहले से आपके घर में ये है और एक और घर में आपने बुला लिया किसी को तो आ, कलेश हो जाएगा। तो इसीलिए we start with an unknown point h comma k as locus, और बाद में जब फाइनली मेरे पास एच और के में रिलेशन आ जाएगा तो उस रिलेशन में एच और के की जगह मैं एक्स और वाई रख के जनरल कर्व की इक्वेशन में निकाल लूंगा, ठीक है, जैसा कि मैं अब तक करते आया था। तो बस इसलिए एच और के मानते हैं कि अभी से अगर एक्स वाई मान लोगे तो ये एक्स वाई और वो एक्स वाई जो है वो वेरिएबल क्लैश कर रहे हैं या चीज़ें क्लैश कर रही हैं, ठीक है।
अच्छा बच्चों, अगर ये मिड पॉइंट है तो दो तरीके हैं आपके पास अप्रोच करने के, डायरेक्टली देख सकते हो, ठीक है, वो मैं बता देता हूँ। देखो, देखना मैं कैसे सोच रहा हूँ, ठीक है ना। तो पॉइंट बी है टू एच माइनस वन और टू के माइनस टू है ना। मैंने, मैंने क्या सोचा मैं आपको बताता हूँ। मैंने रिवर्स सोचा कि इस नंबर और इस नंबर को जोड़ूं और टू से डिवाइड करूं, कितना आ जाए, एच आ जाए, ठीक है। इसका रिवर्स कैलकुलेशन क्या हो जाएगा, इसका डबल माइनस दिस, ठीक है। दोबारा सुन लो, इसमें इसको जोड़ा और डिवाइड किया टू से तो ये आ जाएगा। अब इसको ऐड किया डिवाइड किया का रिवर्स क्या है, मल्टीप्लाई किया और सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो पहले मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया इसको और वो उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया। सेम यहाँ पर, ठीक है ना, अ, कि टू में मैं क्या जोड़ूं कि डिवाइड बाई टू करके किया जाए। तो टू में मैं अगर टू के माइनस टू जोड़ दूंगा तो टू क्या आएगा, टू के को टू से डिवाइड कर दूंगा तो किया जाएगा, है ना। उल्टा सोच सकते हो, इसका डबल माइनस दिस, है ना। Very simple very trivial mathematics, है ना। तो अगर आपकी इच्छा है तो आप इसे अल्फा बीटा मान करके एच और के में वापस अल्फा बीटा निकाल सकते हो। आप करोगे क्या, basically alpha plus one by two is equal to H करोगे, ठीक है, beta plus two by two इसको आप के करोगे और फिर अल्फा बीटा निकाल लोगे, और उसकी, उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो उसको हटा देते हैं अपन, ठीक है। हाँ, अगर, अ, आराम से कर सकते हो, बहुत सिंपल मैथमेटिक्स है। नेक्स्ट स्टेप, अब बच्चों अपने को ये दे रखा है कि जो पॉइंट बी है ना, यानी कि एच और के आपने माना और फला फला ये जो पॉइंट है इसको दे रखा है कि ये उस सर्कल पे लाई कर रहा है ना, तो बस कुछ नहीं है, ये पॉइंट अगर इस कर्व पे लाई कर रहा है, जैसे कोई पॉइंट अगर लाइन पे लाई कर रहा है तो आप पॉइंट को लाइन में रख सकते हो, वो उसको सेटिस्फाई करेगा, जीरो आ जाएगा बेसिकली। जैसे यहाँ पर देखो आपकी two x minus three y is equal to five है, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो एक्स अगर आपने वन रखा, वाई माइनस वन रखा, ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। वैसे ही मुझे दे रखा है कि ऐसा हर एक पॉइंट, अगर ये एच कॉमा के है तो ऐसा हर एक पॉइंट इस कर्व पे लाई कर रहा है, तो इसको उस कर्व में पटक दो। तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना है वहां पर, टू एच माइनस वन, उसका स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट कितना है, टू के माइनस टू, ठीक है ना, टू के माइनस टू, इसका स्क्वायर है ना, और ये वैल्यू कितनी रखी है, चार। अब एच और के की जगह एक्स और वाई रख दो, तो आ जाएगा टू एक्स माइनस वन का square plus two y minus two का स्क्वायर है ना, इज इक्वल टू फोर, ठीक है। तो चीज़ों को सिंपल रखने के लिए हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं एच कॉमा के से, ठीक है, और बाद में एंड में बिल्कुल जब सब एलिमिनेट हो गया, डायरेक्ट मेरे पास एच और के में रिलेशन है, देन आई सब्सटीट्यूट, तब मैं पुट कर देता हूँ एच को एक्स और के को वाई, ताकि मुझे कर्व की इक्वेशन एक्स वाई में मिले। आई होप आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि जब जब अगर सवाल में एक्स वाई दे रखा है तो आप एच कॉमा के से स्टार्ट करिए, ठीक है। कई बार तो ये कमीने लोग क्या करते हैं, कई बार सवाल में ऐसा कर देते हैं कि एच कॉमा के हमारा खुद का एक पॉइंट है, ठीक है, तो फिर आपको अपना लोकस अल्फा बीटा मान के करना पड़ेगा, या ऐसा कोई चीज़ लेनी पड़ेगी जो पहले से सवाल में मौजूद ना हो, है ना, अननोन होना चाहिए ये चीज़, है ना, ठीक है। तो नेक्स्ट, जो नेक्स्ट चीज़ जो है मैं आपको लिखवा देता हूँ सेपरेटली। जो नेक्स्ट चीज़ है एलिप्स, है ना, तो एलिप्स का बस एक बार लोकस एक बार याद कर लो, है ना, अपने को एलिप्स के बारे में कोई प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी पर नहीं पढ़ रहे, सिंपली बस एक लोकस की एक सिंपल सी डेफिनेशन है और वो इवेल्युएट करेंगे अपन, यानी कि बस स्क्वायर करना है, मैनिपुलेट करना है, बस इतना सा देखना है। तो एलिप्स का डेफिनेशन ये होता है, locus of point, locus of point such that S T मतलब such that its sum of distances, sum of distances from two fixed points, two fixed points is constant। ठीक है, दो फिक्स पॉइंट्स है उसका जो सम ऑफ डिस्टेंस है वो कांस्टेंट आ जाए, तो ऐसे लोकस को या ऐसे सेट ऑफ पॉइंट्स को हम बोलते हैं कि वो एलिप्स है। एलिप्स ट्रेस करेगा वो बेसिकली, जो मैं बता रहा था आपको भैंस क्या ट्रेस करेगी, भैंस एक सर्कल ट्रेस करेगी, तो यहाँ पर ये जो लोकस है वो आपका एक एलिप्स जो है वो ट्रेस करेगा। ओके, तो अपने को यहाँ पर एक सवाल दे रखा है, ठीक है ना, find locus of point PT मतलब point, locus of point P such that P F one plus P F two is equal to two A, है ना, ये दे रखा है अपने को। और बच्चों यहाँ पर अपने को एफ वन दे रखा है three comma zero comma F two दे रखा है अपने को माइनस थ्री कॉमा जीरो, ठीक है ना, ऐसे दे रखा है। लोकस ऑफ पी तो आप कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर मेरा तो आंसर आ ही गया, मैं तो सिंपली ऐसे लिख के छोड़ दूंगा इसको, ठीक है ना। पी एफ वन यानी कि मान लो मैंने पॉइंट पी मान लिया कि कोई एक्स वाई तो है नहीं यहाँ पर, कर्व की इक्वेशन दे नहीं रखी है, तो पी को डायरेक्ट एक्स वाई मान लें बजाय कि एच के मानने के। और अब मैं पी एफ वन यानी कि पी का डिस्टेंस लिख देता हूँ, तो वो आएगा एक्स माइनस सी का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, और plus under root of x plus c का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, और ये sum of distances from two fix points is constant, है ना। आप बस आज हम जो ये चीज़ कर रहे हैं इसका उद्देश्य केवल ये है कि अगर आपसे कोई रास्ते में कोई पूछे कि भाई एलिप्स क्या होता है, तो आप बस ये बोल दो, इतनी सी बात बोल दो कि Sum of distances from two fix point ये कांस्टेंट होता है ना, इससे आप रिकॉग्नाइज करोगे एलिप्स। बाकी हमें एलिप्स की और कोई प्रॉपर्टी नहीं पढ़नी है, हमें कुछ भी नहीं जानना है, बस शक्ल देख के या डेफिनेशन देख करके आपको एलिप्स बोलना आना चाहिए, बस दैट्स इट, ठीक है। क्योंकि लोकस है ना बेसिकली, हमारा काम है हम रिलेशन निकाल लें एक्स और वाई में। आ गया आंसर, एग्रीड, ये आंसर आपका आ गया है, पर मुझे आपको इसको इवेल्युएट करके एक शक्ल भी दिखानी है ना, ताकि आप एलिप्स की इक्वेशन दूर से पहचान भी लें, है ना। इसके अलावा भी एक शक्ल होती है जो थोड़ी ब्यूटीफुल होती है, तो उसको अपन कैलकुलेट कर रहे हैं। तो कैलकुलेट करने के लिए बच्चों अपन क्या करेंगे, कोई एक टर्म है ना, ये वाली टर्म या ये वाली टर्म राइट साइड ले जाके आप स्क्वायर कर दो, है ना। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। लेफ्ट साइड में मैंने ये रख रखा है एक्स माइनस सी का स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर आएगा x square plus c square minus two c x plus y square, right side है ना। Right side a minus b का स्क्वायर, तो ए माइनस बी का स्क्वायर आएगा ए स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर यानी कि x square plus c square plus two c x plus y square, ठीक है, a square plus b square minus four a under root of x plus c का स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर। ये अपन ने अप्लाई कर दिया ए माइनस बी का स्क्वायर, तो ए माइनस बी का स्क्वायर कितना है, a square plus b square, एक बार देख लो, a square plus b square और माइनस टू ए बी है ना। तो टू इंटू टू ए कितना जाएगा आपका, फोर ए आ जाएगा, ठीक है। ये अपन ने सही से अपन ने कॉपी कर लिया। अब इसमें देखो काटा पीटी होगी, तो ये आपका y square x square c square है ना, गॉन, ठीक। अब अपन राइट साइड देख रहे हैं, तो राइट साइड अपन ने देखा कि two c x two c x कितना जाएगा, फोर सी एक्स, तो फोर से डिवाइड भी कर सकते हैं, a square plus c x, ये चार से डिवाइड करके, और यहाँ पर a root of x plus c का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर है ना, ये अपन ने चार से डिवाइड कर दिया ना, ठीक है। एक बार लिखो यहाँ तक है ना, और खुद आगे तक मतलब अपने को पूरा का पूरा खुद करना है ना। <laughs> चलो एक बार और स्क्वायर करते हैं, है ना। तो एक बार और स्क्वायर किया तो a square x square plus c square plus two c x plus y square है ना, इज इक्वल टू यहाँ पर इसका स्क्वायर वो आएगा ए की power four plus c square x square plus twice a square c x है ना, ये आएगा। अब कुछ कट पिट रहा है, तो a square x square c square x square two a square c x और twice a square c x, ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो अपन ऐसा करते हैं एक्स स्क्वायर के टर्म्स को एक तरफ रखते हैं ना, तो ठीक है, ये वाला टर्म एक्स स्क्वायर का है और ये वाला टर्म एक्स स्क्वायर का है, है ना। तो मैं लेफ्ट साइड देखो क्या लिखा है, a square minus c square into x square है ना, ये मैं लिख चुका हूँ, ठीक है, ये मैंने काट दिया। अब मैं वाई स्क्वायर का टर्म लिख रहा हूँ, वो आ रहा है आपका ए स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो यहाँ पर मैं लिख दिया ए स्क्वायर वाई स्क्वायर, इसको भी मैं लिख चुका हूँ, गॉन। अब ए की power four minus a square c square है, यानी कि ए स्क्वायर कॉमन लेके आएगा a square minus c square, अब मैंने क्या किया, इससे डिवाइड कर दिया, यानी कि राइट साइड से मैं राइट साइड वन क्रिएट कर रहा हूँ। वो राइट साइड में वन क्यों क्रिएट कर रहा हूँ अभी वो इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी आप देखो, ठीक है। मैंने डिवाइड कर दिया राइट साइड से, तो ये आएगा x square upon a square plus y square upon a square minus c square, ठीक है। एंड ये वाली क्वांटिटी जो है ये वन के बराबर आ गई। तो प्रणाम करो और आशीर्वाद लो, है ना। ये आपकी एलिप्स की इक्वेशन है, ठीक है ना। एलिप्स की इक्वेशन आगे काम आएगी। बस अभी बस ये था कि मुझे आपको थोड़ा सा मैनिपुलेशन सिखाना था कि हाँ अगर एलिप्स दे रखा है तो आपको अगर ऑप्शन मैच कराना पड़े तो आपको उसने यहाँ तक पूछा, तो ये बात तो सही है कि यहाँ तक तो यही है, ठीक है, पर मान लो उसने ऑप्शन में आपको ये दे दिया तो आपको ये पूरा वर्कआउट करके यहाँ तक आपको पहुँचना होगा, ठीक है। आप लो, डन कर दो, ठीक है, फिर चलते हैं आगे, ठीक है, नेक्स्ट, ठीक है बच्चों, ये अपन ने कर लिया है, ये जस्ट अभी अपन ने किया, एलिप्स ऐसा दिखता है, ठीक है, दिखता कैसा है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, सर्कल जैसे ही दिखता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अरे आओ बच्चों, अगला टाइटल है हाइपरबोला, है ना। हाइपरबोला अपने को बस केवल इसके लोकस की डेफिनेशन याद होनी चाहिए, दैट्स इट, और हमारा कोई पर्पस नहीं है हाइपरबोला की प्रॉपर्टी, कोई भी डेरिवेशन कुछ भी नहीं कर रहे हैं अपन, बस डेफिनेशन पढ़ रहे हैं। तो हाइपरबोला का डेफिनेशन ये होता है लोकस का कि locus of point, locus of point such that its difference, its difference of, difference of distances, difference of distances from two fixed points, difference of distance of two fixed point is constant, है ना, ये आपका कांस्टेंट आ जाए, ठीक है। तो हाइपरबोला दिखता कैसा है ये भी अभी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि फिर जब मैं आपको अगर कुछ ड्राइंग करके दे दूंगा तो सर्कल की ड्राइंग तो आपको आती है भी, है ना, हाइपरबोला की नहीं आती, और मैं ड्राइंग गलत बनाता नहीं है ना, मेरी आदत नहीं है मैं कुछ भी गलत ड्रॉ करूं, तो फिर मुझे बहुत ही अच्छा हाइपरबोला बनाना पड़ेगा और फिर मैं वो चाहूँगा नहीं कि आप उसके डिटेल में जाओ। तो अभी हम कुछ भी बात नहीं कर रहे हैं, बस इतना बात कर रहे हैं, डेफिनेशन ये होता है, अर्थात P F one minus P F two का मॉड है ना इज इक्वल टू टू है। एक बार समझ लो अच्छे से, डिफरेंस ऑफ डिस्टेंसेस, अब क्या पता कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो मॉड तो लगाना ही पड़ेगा ना, तो इसीलिए मैग्नीट्यूड ऑफ डिफरेंस है ना, या non negative difference of two quantities. तो हम बात कर रहे हैं नॉन नेगेटिव डिफरेंस ऑफ दो डिस्टेंसेस की। एफ वन और एफ टू जो है उनके कोऑर्डिनेट अपने को दे रखे हैं, वो है सी कॉमा जीरो और ये आपका माइनस सी कॉमा जीरो। आपको लग रहा होगा ये तो काफ़ी हद तक एलिप्स जैसा है, हाँ है, बिल्कुल है, और इसको पढ़ा ही जाता है कोनिक के अंदर। जैसे अपन स्ट्रेट लाइन अभी पढ़ रहे हैं, फिर आगे सर्कल आएगा, फिर आपका पैराबोला, फिर एलिप्स, हाइपरबोला आएगा। इसीलिए बस डेफिनेशन में बता रहा हूँ। आओ इसको लिखते हैं। और ऑब्वियसली बात है कि अगर ये टू ए आ रहा है तो इस क्वांटिटी की पॉसिबल वैल्यूज टू ए या माइनस टू ए होंगी, है ना। और मैं अब मैं मान रहा हूँ कि जो पॉइंट पी है उस पॉइंट पी का लोकस मान लेते हैं एक्स वाई, क्योंकि पहले से यहाँ पर कहीं पर कोई एक्स और वाई मेंशन नहीं है, कोई भी कर्व की इक्वेशन यहाँ पर नहीं दे रखी है। तो एक्स माइनस सी का square plus y square P F one minus P F two under root of x plus c का स्क्वायर एंड वाई स्क्वायर। और क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड टू ए आ रहा है तो ये वैल्यू दो हो सकती है, या तो टू ए या माइनस टू ए। ओके, है ना, यहाँ तक लिखो आप। अब अगेन अपना ट्राई यही है कि एक अंडर रूट को एक तरफ रखे और बाकी सबको उधर ले जाके स्क्वायर करना है ना। तो मैं स्क्वायर कर रहा हूँ, तो इसको मैं एक तरफ रख रहा हूँ, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, x square plus c square minus two c x plus y square है इज इक्वल टू, बच्चों प्लस माइनस टू ए दोनों का स्क्वायर कितना आएगा, फोर ए स्क्वायर आएगा। और इसका स्क्वायर कितना आएगा, इसका स्क्वायर आएगा x square plus c square plus two c x plus y square आएगा, ठीक है। और यहाँ पर प्लस माइनस टू यानी कि दिस प्लस माइनस यानी कि ए प्लस माइनस बी, तो दोनों केसेस में प्लस माइनस आपका four a multiplied by root of x plus c का स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर किया जाएगा, ठीक है, ऐसा आ रहा है। तो x square c square y square gone, x square c square y square gone. अब अपने पास भाई इस minus plus minus four a को एक तरफ लाके स्क्वायर करना है, तो a square plus c x अपना एक तरफ है, इसका स्क्वायर कर दिए, फोर उड़ ही गया ऑब्वियसली, ठीक है। और इधर इसका स्क्वायर है ना, वो कितना आएगा, a square into x plus c का स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, ये आ रहा है। थोड़ा और खोल लेते हैं इसको, a square into x square plus c square plus two c x, ठीक है, इज इक्वल टू ए की power four plus c square x square, ठीक है ना, और plus twice a square c x. ध्यान रखना जो मेरे साथ ये पूरा वर्कआउट नहीं कर रहा है ना, ठीक है ना, उसे ऐसा श्राप दूंगा ना मैं, ठीक है ना, कि तुम्हें समझ रहे हो ना कुछ भी नहीं मिलेगा तुम्हें ज़िंदगी में, ठीक है ना। तो जो जो मैं लिख रहा हूँ वो वो सब कुछ आपको पेन डाउन करना है अपनी नोट्स कॉपी के अंदर। आपको हाइपरबोला के बारे में बस इतना पता होना चाहिए कि ये होता है डेफिनेशन और दिखता कैसा है, ऐसा दिखता है। ऐसा देखने के बाद वर्कआउट करके अभी निकाल रहे हैं अपन, ऐसा आएगा, ठीक है ना। Don't try to avoid difficult situation, है ना, डिफिकल्ट सिचुएशन को अवॉइड नहीं करना है, ठीक है ना। तो c square a square two a square c x है ना, गॉन, ठीक है। और एक्स स्क्वायर बच्चों राइट साइड में एक्स स्क्वायर ले रहा हूँ, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पर आ रहा है c square minus a square करके इंटू एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये भी आपका मैंने लिख दिया है गॉन। वाई स्क्वायर भी मैं राइट साइड ले लेता हूँ, ए स्क्वायर वाई स्क्वायर आ रहा है, माइनस के साथ आ रहा है इस बार ए स्क्वायर वाई स्क्वायर, और लेफ्ट साइड आपका आ जाएगा ये a square c square, a square common आके आएगा c square minus a square. अब अगेन जैसा मैंने वहाँ एलिप्स में किया था, मैं राइट साइड में जो टर्म है उससे मैं डिवाइड कर दे रहा हूँ, तो ये आ जाएगा वन, और यहाँ पर आ जाएगा x square divided by a square minus y square divided by c square minus a square. ठीक, प्रणाम करो और आशीर्वाद लो, ठीक है ना। ये आपका हाइपरबोला का इक्वेशन है, ठीक है, this is equation of hyperbola, ठीक है। तो ये कभी-कभी आपका अपीयर हो सकता है बीच-बीच में, क्योंकि एग्जामिनर के पास कोई पूछेगा मान लो कि फला फला मैंने कंडीशन दे दी लोकस की, ये ये रिलेशन है, ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो ऑप्शन में आएगा, क्या आएगा ऑप्शन में, ए बी सी डी कि लाइन है, सर्कल है, एलिप्स है, हाइपरबोला है। तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ यार ये इक्वेशन जो है हाइपरबोला की, या अगर कंडीशन दे रखी है लोकस की तो ये पता होना चाहिए कि ये हाइपरबोला की। हम हाइपरबोला नहीं पढ़ रहे, हमारा उद्देश्य केवल स्ट्रेट लाइन है। मैंने आपको बताया ना, आज हमने सर्कल से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें करी, लेकिन हमारा पर्पस सर्कल में घुसना नहीं है, हमारा पर्पस केवल लोकस और जहाँ जहाँ फ्रीक्वेंटली अगर बहुत छोटा मोटा सर्कल आ रहा है। अभी सर्कल तो ब्यूटीफुल है ही ना, अभी सर्कल से ज़्यादा ब्यूटीफुल क्या होगा भाई, ये सर्कल से ज़्यादा ब्यूटीफुल क्या होगा, ये तो दिखना ही चाहिए कि ओरिजिन से एक्स वाई का डिस्टेंस अपने को टू दे रखा है, सर्कल का सेंटर जीरो जीरो है, रेडियस आपका टू है, ठीक है ना। ये बात आपको इतनी हल्की फुल्की चीज़ें आपको दिखनी चाहिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि अब आप एक्सरसाइज फोर के कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस कर सकते हो, पर अभी मत करो, अभी एक्सरसाइज वन और टू कंप्लीट कर लो, एक बार देख लो एक्सरसाइज फोर खोल करके, ऐसे लो नहीं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, उसमें क्या क्या दे रखा है, करना कुछ नहीं है, बस फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज। नेक्स्ट टाइम पे मैं आपको क्वेश्चंस लिखवा दूंगा कि एक्सरसाइज फोर के आपको कौन कौन से क्वेश्चंस करने हैं, कुछ के आंसर्स में कुछ एरर है, कुछ की लैंग्वेज में कुछ गड़बड़ है, वो मैं आपको बता दूंगा, पर अभी आप वन और टू फिनिश कर लेना। कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। Bye bye.